यह दो सिलाइकिलास नहीं आपका वेलकॉब आज हम ऐसे डोर्मेट बनाएंगे यह हमारा पैरेट वारा डोर्मेट है यह बहुती चल्दी बनतार बहुती सिंपल है इसका बनाना यह हम डबल खोल्डी करके बनाया है आप इस कपड़ी से भी बना सकते हैं और उन से भी बना स आप इसमें आठ फंदों में, जैसे आपको पसंद है, उतने में आप बढा सकते हैं, बनाने का तरीका एक ही है, फंदे कम जादा कर सकते हैं, तो ये देखिए, हमारा एक परेट आपको बताया, तो पूरा डोर में आप बढा सकते हैं, इसमें आठ परेट बढेंगे, हमने त परेट बना दिये हैं और पांच परेट बनाने तो एक परेट के बारे में आपको समझाएंगे तो बोधी सिंपल तरीका है इसका बनाने का तो बोधी जल्दी बन जाता है यह फोटी टू फंदू में बनाया है आप इसमें 45 फंदू में 43 फंदू में भी बना सकते हैं तो यह अमपोटे two में बनाया है, तो आईए शुरू करते हैं इसका बनाना, यह दिखे, अब हम border से शुरू करेंगी, जिसे शुरू आट से हमारा दूसरा parrot सुरू होगा, और यह border भी हमारा शुरू आट से शुरू होगा, और यह हमारी सात नंबर सलाई है, इसमें आठ नंबर भी ले सकते हैं और साथ नमबर में ले सकते कि अबन suo Đ उन्खिया है तो हम साथ नमबर ऐसा लाइव लिए तो हमारे जिसे छाइ फंदे हैं 5 फंदे हम उल्टे करेंगे और एक फंदा वारा सीधा उस पर हम जाले डालते रहने यह यह हम पांच फंदे उल्टे लेते हैं यह आमने पांच पूरी लैन होगी तो हम पांच को गटा दिया और यह सीध्दे वाले हम यहांसे उल्टा करतेगे तो ऐसे हैं यह पांच लैन पूरी होंगी तो हमारा घट जाएंगे और यह हमारे जैसे सीधे वाल फंदे जो जाली से बड़े हुए इसे फंदे हैं उनको हम उल्टा करतेगे तो ऐसे हमारी ये बोडर चलता रहेगा तो अभी उनको हम पांच को उल्टा करते हैं और एक फंदे पहम जाली डालते हैं ये दके पांच फंदो को उल्टा करतीया और ये एक फंद हमारा जाली डालेगे इस पहम बोडर पांच फंदे उल्टे बुना लिए और ये एक सीधे फंदे फंदे जाली डाल दी सीधा बुन लिया और अपनी साइड डागा करके और इस पर जाली आ गई अब हम यहां से एक बार सीधा यहां तक बुनके आते हैं यह पूरा होल है जैसे एक बार हमने छोड़ छोड करके एक एक फंदा हमने लाजब तक छोड़े है इसका जैसे गैप नहीं रहेगा तो यह एक सलाई हम ऐसे उल्टी उल्टी मिकालेंगे और यहां आती समय हम यहां से शुरुवात करेंगे पैर्ट की एक सलाई हम ऐसे उतारते हैं जाली का फंदा हम यह से यह छोड़ इसको हम इसके उपर से और अपनी साइड में ऐसे कर लें सीद्धी साइड में करेंगे जैसे बुन रहे हुँ सीद्ध में इसको करना और फिर इसको उल्टा-उल्टा ऐसे बुन के लास्ट तक जाते हैं यहां से शुरू की अब हमने एक सलाई ऐसे सिद्धी साइड में हमार उल्टी उल्टी उतार ले हैं अब हम उल्टी साइड में उल्टी साइड में उल्टी साइड में हमार दस फंदे उल्टे उल्टे यहां तक बुनेंगे और फिर हमारी यह पोँच से शुरूआ दोगी जैसे यह पैरेट की पोँच है यहां सी हमारी शुरूआ दोगी तो दस फंदे हमें उल्टा-उल्टा भुंते हैं एक फंदा उतारा और यह दखिए, हमने यह तस फंदे भुंग लिये दस फंदों के बाद में यह गिरीन कलर लगाएंगी यह हमारा जैसे पैरट का कलर है यह कलर हम तीन फंदे हम इस कलर के बुनेगी तो यह जैसे उल्टा है और इसमें हम यहां से शुरू करतेंगे ऐसे डाल लेंगे और उल्टा बुन लेगी एक फंदा और यह दूसरा फंदा और यह तीसरा फंदा तीन फंदे होगे तीन के बाद हम इसमें आठ फंदे यलो कलर के बुनेगी गिरीन को इसके साथ में लेते चलेंगे ऐसे आइसका पैर बनाएंगे वहां तक हम इसको इसी में ऐसे डाल लेंगे ऐसे करेंगे उपर और ऐसे बुननेगे तो यह साथ में आमारे चलता रही गहीं आसे ऐसे करेंगे और ऐसे बुननेगे आठ फंदे यलो कलर के बुनते हैं और फिर हम तीन फंदे पैर के बनेंगे गिरीन कलर के और फिर तीन यलो के बनेंगे बीच में और फिर हम गिरिन के तीन बनेंगे तो छे़ फंदे हमारे गिरिन के हमें अलग अलग और पीच में हम यलो कलर देंगी हम यह दिखिए, दस फंदे छोड़के हमने पोच से शुरू किया है तीन फंदे हमने गिरीन के बुने, आठ फंदे हम यलो के बुने अब हम इसके पैर बनेंगे, पैर के हम तीन फंदे गिरीन कलर के बुनेंगे यह दिखिए, तीन हमने गिरीन कलर के बुन लिये, आठ तीन हम यलो कलर के बुनेंगे बीच में यह दिखिए, कहां से हमने शुरू किया, दस फंदे यलो कलर के बुने और तीन फंदे हम यह पोच के गिरीन के बुने, आर यह हमारे आठ फंदे है यलो कलर के, आर यह तीन हम पैर, जैसे तीन फंदे हमने यह पैर वाले गिरीन के बुने है और तीन हमने बीच में यह छोड़ दिया है, जैसे बीच में yellow colour किया है और फिर तीन यह green किया है, तो यहां से हमारे। फिर यह 12 भंदे हम yellow colour के बुनी है, यहां से आपको, यहां से ऐसे शुरू करना है तो आपका पेरट बिल्कुल ठीक आएगा, जैसे आप यहां से तरड कम ज्यादा भंदे इस साइड में किये तो यह हमारा गलत होगा आप ऐसे शुरू करेंगे तो यह आपका पेरट बिल्कुल सही आएगा तो आप ऐसे हम तीन यलो के बुनते हैं और फिर यह तीन गिरीन के बुनते हैं यह हमारे दोन नुप पैरू के टिन-टिन होगे पीच में यलो कलर होगा अब साइड में हमारा बारा भंदे बचे हैं यह हमारे यलो कलर के बुनके बुर्डर तकाते हैं उल्टी साइड में बुर्डर हमारा उल्टा-उल्टा बुनेंगे और फिर हम सीथी साइड में जैसे पांच फंदे उल्त बुनेंगे और फिर जाली से बढ़ा उल्टा बुटर बुणके यहा तक आ देंगे अब हम 27 मेर सी इच्पिसद्ध से फ़ेले बुनाथ हमने पाँंदेव बुनेगे एक फंदा उतारा लागा अपनी साइड किया और ये जार बंदे बूडेव91 पालब हु मदा हम उतारेंगे तो हमारा ये सुर्वातक डीजाइन की कि हमारी एक लेकी ऐसे आई कि ये देखी पांच फंदे उल्टे होगे पहली बार हमने बुना था तो एक फंदा हमारे जाली वाना बढ़ा हुआ इसको हम सीथा बुनेंगे गाउस साइड करेंगे और ये फंदा हम सीथा बुनेंगे फिर दूसरे फंदे पहम जाली डाले हुए जाले डालने के लिए तागाई साइड करेंगे और फंदे कर दो हम सीथा बुनेंगे तो इसके उपर ये आए खो ये अमारी जाली आएगी ये जाली देखवा ऐसे आति रहीगि जाली बुस्तोरा एक पिसे और इन फंदु को हम उटाए उटा भुनेंगे और यह दिखी यह हमने 12 फंदे यलो करक के बुन दिए अब यह गिरिन पा गए अब सीधी साइड है हमारी तो सीधी साइड में हम जैसा कलर है वैसे हम इसको बुनेगे और उठी साइड माएंगे तो हम फंदू को जैसे आगे पिछे गटाएंगे और जैसे यलो वाले गिरिन करेंगे गिरिन वाले यलो करेंगे तो यह हम जैसा कलर है वैसे हम सीधी साइड में बुन देंगे इस दागा इस साइड करेंगे और यह हम गिरिन कलर लेंगे और यह हम बुन देंगे ऐसे अच्छी साइड करेंगे अभी यलो कलर लेंगे पर हम उल्टी साइड आगे सिद्धी साइड हम जैसा कलर ता उल्टी साइड हमने कलर ज्वाइंड किया था पैर कालग और पूँच कालग अब शीद्धी साइड में हम जैसा कलर था वैसे बुन के लिआए हैं आप उल्टी साइड में हम यहां से यहां थक हम यलो कलर बुनते हैं देखि तस बंदे हमyaँ कलर के बुन दिये अब हम यहां पोश तक आदे अब एक खंदा हम यलो का बुनेंगे इससाद हमारा एक एक बढ़ता रहेगा और पिछिकी साद हमारा एक एक छूटता रहेगा ये यलो कलर के बुनेंगे और दो फंदे हम गिरिण का बुनके एक हम आगे यलो का कर लेंगे हमारे तीन तीन फंदे चत्ती रहेंगे इस सैड यलो का बढ़ता रहेगा और इस सैड यलो का गिरिन का रहेंगा यह हम यलो कलर का गिरिन का बना दिया यह देखिए तीन फंदे रहेंगे एक इस सैड में हमने यलो का कर दिया एक फंदा हम पिछे की सैड छोड दिया और यह ह पन्दों को यहां तक बुनेंगे यलो कटलर। गज़ित है पुर्थी साइड में वैसे इंव है जैसे कलर है वैसे टीसा Mundy करेंगे एकपन्दा छोर्ड था रहन्द फंदम यल्लोवाल जिसे और दूसरा भी आम यलोका करेंगे तो एक फंदा अमारा चलेगा जैसे आपको इसमें दिखाते हैं एक एक फंदा जैसे तीन शुरू होए थे एक एक फंदा हम छोड़ दिया और पीच वाला हमारा एक एक पैर का चलता रहा यह करते हैं दोन्नों का बीच में यह हमारे तीन यलोके थे इनको हम यलोके बुन लेंगे और अगले पैर का भी हम ऐसे एक यलोका करतेंगे और बीच का हम गिरिन का रखेंगे यह हम गिरिन का रखेंगे और इसको फिर हम यह यलोका करतें बाक्य हमारे सब यहां तक यलोके बुनेगे तो यहां तक बुनके लगते हैं उल और यह दिखी अब हम सीधी साइड में वखेर में मुझना है और इस में हम उल्टा उल्टा ही पुन61ए और यह हमारे जैसा कछिए और हम इसको उल्टा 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 बुनके , जैसे है वैसे यह इसको लिखकी जाएंगे और बोडर को इसे पाँच फंदे उल्टे बुलेंगे वह आमने पहले भी बताये था पाँच एक फंदा उतारा दागा अपनी साइड किया और चार फंदो को फिर उल्टा उल्टा बुलेंगे यि देखिए फंदे उल्टे हुगये और यहां हमारे दो बार जैसे जाली से बढ़ेँ ऊब यह फंदे उनको हम सीदा बुलेंगे का दोको सीदा बुलेंगे एक पाहम जाली डालेगे जितने में बढ़ते जाएंगे उनको हम सीधा बुनते रहेंगे अब ये फंदा हमारा लास्ट है इस पर हम आगे की तरप करेंगे और इसको हम सीधा बुनेंगे और इसके उपर सी लेंगे तो ये हमारी जाली आएगे तो यह जाली के फंदे बड़े हुए हैं, यह हमारे पांच हो जाएंगे, तब हम इनको बटा देंगे और इनको हम उटा कर देंगे, ऐसे ही हमारा बनता जाएंगे, उल्टी साइड में हमारा उल्टा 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 जाएगा, अब इनको हम सभी को जैसा कलर आओगा, ऐसे बोडर का कि इसके ऊपर से ऐसे ले लेंगे और शबको उल्टा बोनके जैसा कलर है वैसे यहां तक काथे हैं ऐसे लेखके जाएंगे अर उल्टी साइड में हम एक फंदे पाल्ञे छोड़ आधा और ये का भी छोड़ देगे इस साइड में हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे उल्टी सैड में, तो इस सैड में एक एक फंदा हर बार छोड़ता जाएगा, और इस सैड में ये जिसे एक छूटेगा, ये गिरिन वाला जिसे यलो का होगा, और इस सैड में ये यलो वाला गिरिन का होगा, ये पोच हमारी ऐसे बढ़ते इस सैड में ऐसे एक एक फंदा गिरिन का लेते रहेंगे और इस सैड में लोका एक छोड़ते रहेंगे और इस सैड में हम गिरिन का बढ़ाते रहेंगे तो ऐसे जाएगे तो हम यहां तक आते हैं फिर आपको बताएंगे एक फंदा छोड़ देंगे 40 सैड में और यह पहले बार छोट्या एक आभी जोड़ दिया और उल्टी साइड में गुनके यहां तक ले आए आप जैसे आम आपको बता रहे हैं इसको एक गिरिन को हम यलो कलर कर लें एक फंदा हम यलो कलर का गुना लेंगे और बाकी दो फंदे किरिन के रहेंगे एक आगे बढ़ातेंगे तीन अब हमारा यलो का गुनता जाएगा और एक-एक हमारा छोडता जाएगे यह वंदे हमारे बराबर रहेंगे गर्दन तक जाएगे इतने और ये हम यहां तक भूलते हैं ऐसे ये, एक एक उइस तरब बढ़ता दा एगार, यहां अमारे 5 पंदे बचेगे तब तक हम जैसे ये 2 लैन भूली, 3 लैन और भूलते हैं और ये 3 के बाद हमारी जैसे यहां से 6 लैन होगी तब हमारे फंदे यहां सभी गिरिन के हो जाएगे और यह देखे, यहां तक हम 6 लैन पूरी करते हैं एक-एक फंदा इस तरफ बढ़ाते रहेंगे यहां से हम 8 फंदे डालने थे और यहां फंदा हमारा पैर का इस सैड मोगा तो 9 फंदे हो गये थे और यहां अमारे 5 फंदे बचेंगे जब तक हम इनको यहां तक गुण के लगते हैं सिद्धी सैड में ऐसे सीधा सीधा गुणना है और उल्टी सैड में हमारा एक-एक फंदा इस तरफ बढ़ेगा यह देखे, यह हमने यहां अमारे 5 फंदे बच ले यहां से अमने 8 फंदे डाले थे और यह 1 फंदा हमारा इस सैड से इस सैड मेंए था नो फंदे हो गए थे हाँ 9 के हमारी यह जिससे 9 रों हम बन लिए 8 चार सीधी सैड में हुने हैं और 4 हम उल्टी सैड में यह हमारी जिसे 4-4-8 रो होगी और यह हमारी 9 रो यहां देखिये सीद्धी साइड में गुनके ऐसे रहे लिखके गए हैं अब सीद्धी साइड में गुनके आएंगे यह हमारी 10 रो जाएगी और 11 रोपए हम इसको पूरा करते हैं यहां हम एक बन के लाएंगे उससे पहले हम आपको बोर्डर बताते हैं बोर्डर की पांच लैन पूरी हो गई अब हम इनको गटा देंगे जो यह उल्टा आज हुई है उनको गटाएंगे और जो सीध्य हमारे जालियाल फंदे बड़े हैं उनको हम उल्टा करेंगे यह दूसरा हम इसमें डाल लेंगे फिर और फिर वापीस दो का एक कर देंगे तो ऐसे हम दो का एक करते रहेंगे यह हमारे पांच फंदे गटा देंगे देखिए यह देखिए हमारे पांच फंदे गटा दिये और यह हमारे पांच है इनको हम उल्टा कर देंगे जब हम दुबारा आएंगे तब इनको उल्टा करेंगे अभी हम इसको जैसे ऐसे सीधा सीधा बोल देंगे यह हमारे लास्ट फंदा है इस पर हम जाली डाले आगे की तरफ करें सीधा बुना और यह हमारी जाली होगी ऐसे जाली गिरती होगी यह हमारा बोडर ऐसे बनेगा अब हम सीधी साड में इनको ऐसे बुनके लिए जाएंगे जैसा कलर हम ऐसे बुनके उल्टी साड माएंगे तब हम यहां तक आते हैं फिर बताते हैं आपको कितना गिरिन करेंगे और यह हम कितना यलो रखेंगे लेगे, कैसे बुनना हैary है यह हमारा यलो कलर है इसको हम यलो से ऐसे बुन लिया दाग्ये को यह साइड कर देंगे अर यह गिरिन वाड़ा हम आगे की साइड लेंगे और फिर हम गिरीन से बुन इसमें आगे पिछे गटाना बढ़ाना नहीं बच जैसा कलर वैसे बुनना है बस तागे को आगे पिछे करना फिर इसको पिछे कर दिया यलो आगे लिया और फिर हम यहां तक बुन लेते हैं लास्ट तक जैसे हम पंदे छोड रहे हैं वहां तक छोड देंगे छोडने वाला फंदा हमारा अलग से दिखाई देगा एक एक फंदा हम छोडती रहेंगे और एक एक हम इसमें इस तरफ पढ़ाती रहेंगे तो फंदे हमारे बराबर चलती रहेंगे बराबर चल रहे हैं जैसे हमने 10 फंदे डालेती तो 10 रहेंगे इस सैड में बढ़ जाता है अर इस सैड में मारा एक घट जाता है तो देखे अब हमारे जैसे छोड़े हूं यह झोट गया यहां से हम एसे ओटी सैड में होंगी उल्टी सैड में हमें आवे कैसे बुनना है यहां तक हम ऐसे लाएंगे बुनके उल्टी सैड में और यहां से हमें आगे गिरिन वाले बना लेगी यहां तक हम गिरिन तक ले आए अब जिसे हमारा यह है आपको दूसरा पैरेक्ट के दिखाते हैं यह हमारी लैंड यह पूछ हमारी हां तक वुन गई देखिए यह भी हां तक वुनी है एक, दो, ती, चार, पाँच और इसमें भी एक, दो, ती, चार, पाँच यह हमारी चठी लैन है जिस पर हम गिरिन करतेंगे और एक फंदा हम आगे की तरफ बढ़ातेंगे तो इनको अब सबको हम गिरिन करेंगे और यहां बीचवाले फ पाँच रो देखणी आपको, अब इनको हम गिरिन से बुनेंगे, सब इको इस तीन फंदे थे पोचके अब सबको हम गिरिन, इस पंदरा फंदे हम गिरिन के करेंगे एक फंदा हम इस तरफ बढ़ाते बढ़ाते जाएंगे एक यह बढ़ा दिया, अब यह आपको दिखाते हैं यह दिखी, यह हमारा पैरिट का यह गिरिन यहां से सुरू किया और यह एक फंदा हम हम इस बढ़ा दिया, यह बढ़ा दिया यहां बढ़ता जाएगा। 6 lane तक बढ़ता जाएगा। इस left 9 side में रहेंगी। 16 lane बढ़ता जाएगा। 12 lane बढ़ती साहिए ऑल दीस left 10 low क क चूड़ता जाएगा। और इस साड में जैसे हमने पिछे से छोड़का आये हैं, ऐसे ही छोड़ता जाएगा, इस साड एक एक बढ़ता जाएगा, तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, छै तक हमारा बढ़ आएगे, और फिर हमारा बराबर छै तक चलेगा, उसमें नहीं बढ़ेगा, छै लेन हमारी बढ़ा पर चलेगे, तो छै तक हम बढ़ाएगे, छै रो तक हम एक एक बढ़ाएगे, छै जैसे उल्टी सैड में बुनेंगे, और छै हम सीद्धी सैड में, तो बारा रो हो जाएगे हमारी, तो यहां सी हां तक हम एक एक फंदा बढ़ाते बढ़ाते हैं, और यहां सी एक एक फंदा ही अलोका होता जाएगा और यहां सी हम इस सैड में बढ़ता जाएगे तो यह हमारे यहां सी यहां तक हमारे पंदरा फंदे हैं देखिए पांच फंदे यह और पांच यह दस और तीन हमारे पोच के और दो हमारे पैर के तो यह हमारे पंदरा हमारे ऐसे चलते रहेंगे एक एक बढ़ता रहेगा और एक एक इस चड में अलोका तो यहां तक हम छै रोक तक हम बनाते हैं यहां तक पुरह करते हैं और यह मारे सीद्टे वाड़े अब हम इसको उल्टा करदेंगे यह retr हम बन के लेथ आर उल्टी सैड में जैसे उल्टा उल्टा बोलके हाठ पिले आयें और फिर दुबार सिद्धी साइड मा आये तम हम उनको उन्टा करेंगे पाच भंदों को उन्टा करेंगे और ये एक भंदे पर हम जैसे जाले डालेगे जो सिद्धे वाला रहा इसको पर हम जाले डालेगे ये ओभी पाच भंदे और ये हमारा एक भंदा सिद्धा है परले भड़ा हुआ और ये हमारा जैसे इससे परले हम इसको इस सेड में दागा लेंगे और ये हमारा जाले का भंदा है ऐसे करेंगे और अब इसकी मुकर से हम ऐसे लेंगे और आगे की तरफ करेंगे और सब को उल्टा उल्टा भुनके चीद्धी सैड में जैसा कलर है वैसे ही भुनके लेक के जाएगे तरफ करेंगे तो यह हम this side में नहीं बड़ाएंगी हुए 6 row हम ओर बुलते हैं जिसे double में हमारी 12 row रहेंगी और single में, इस side में, सीधी side में 6 row रहेंगी तो यह 6 layer हम इसमें यहां तक करते हैं यह दिखी और यह हमने कर लिया इसका यह दिखिए, एक एक बढ़ाके हमने एक, दो, ती, जार, पांच, छै, ये 6 तक कर लिया है हमने, तो ये हमारी सिंगल में, जैसे 6 हमने उल्टी सैड में निकाली है रो, और 6 हम जैसे सीधी सैड में, तो हमारी 12 रो होगी, और ये हमारी सीधी सैड में 6 लाइन होगी है, एके की सैड में बढ़ाया है, और एके की सै बुनते हैं और उसके बाद हम गर्दन पाएंगे यह देखिए यहां तक बुनते हैं और फिर हमारी यह गर्दन पाएंगे तो यह 6 रो बुनते हैं यहां तक यह देखिए यह हमने 6 रो यहां सी हां तक की पूरी कर लिए जैसे यह हमने एक एक हंदे बढ़ाते हुए 6 रो यह यहां तक कि हमारी 24 है, जैसे यहां सी लेककर हमारी 24 रोव बनाई है, जैसे 12 लेन है, एक, दो, ते, जार, पॉन, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और यहां हमारी 12 है, अभी हमारी उन्टी साइड माएंगे तो हम यह गर्दन वाला फंदा, जो हमारी गर्दन पनेगे, इ साइड से घटते ला रहे है, यलो के बना थे ला रहे है, एक हम इस साइड में, यलो के बना देगे, और यह गर्दन वाले हमारी 7 फंदे बचेंगे, तो यह देखें हमारे यहां, जैसी यह उन्टी साइड में गटेगा यह यलो का बनाघ proto हिसे ये लो का बना तेगी. ये वेखिए, ये हमारे 8 भंदे हो गए, फिर हम वह सिर्दी साइड में बुन के लाएंगे, फिर उर्टी साइड में फिर आएंगे, तो ये लो का होने के बाद हमारा इसे 7 भंदे बचेगे, और इसको हम यलो का करतें. ये देखे, ये हमारे गर्दन का, ये जिसे बार भी जिसे 6 हमारी ये थे, और 6 ये ओन, के बाद 7 भी पर हमारा ये एक फंदा, जैसे इस साइड से कम हो जाएगा, और एक एक फंदा इस साइड से तो, जैसे यहां से सुरुवात से कम हो है, और ये देखे, हमारी इस साइड मे यलो का बना रहे हैं यह फंद्य हमारे बराबर चल रहे हैं लास्ट में अब आखके हम गर्दन पर इस सैड में भी नहीं बढ़ाएंगे और इस सैड का हम गटाते गटाते जाएंगे यलो का हम यलो काई हुनते रहेंगे यहां से आमारा बोर्टर सुर्व होगा ओल्टी सैड में बोर्टर को उल्टा उल्टा बुनना है यह देखें सीथी सैड में सीथी सैड में हमीं जैसा कलर है वैसी बुंती रहेंगे शिरफ बोर्टर का डिजैन बनना है तो बोर्टर का हमारा यह पांच फंदे उल्टे बुनने है और यह जाली से बड़े हुए फंदों को सीथा बुनने है और एक फंदा पर हमें जाली डालनी है हमने उटे बुन दिये जाली से भड़े वे तीन फंदों को सीधा बुन दिया और एक हम पर जाली डाल दी और लास्ट में हमारा इसे सीधा बुने उस पर जाली आगी अब हम इसको साइड रखेंगे और इसको आगे की तरफ करेंगे और इसको हम उल्टा उल्टा बुनके यहां तक आते हैं अब यलो का इस साइड करेंगे गिरिन का आगे लेंगे और इन फंदों को हम गिरिन वालू को गिरिन से बुन लेंगे इस साइड में बस जैसा कलर है वसे बुनते जाएंगे एक फंदा हम यहां फिर यह लोका करेंगे अब हमारे फंदे एक, दो, ते, चार, पांच, छे, साथ फंदे बचे यह हमारे इस घर्दन के फंदे बचे यह साथ इस अब इस में इस साइड में भी नहीं यह लोका करना है और इस साइड में भी और इस पिछे की साइड एक एक छोड़ती रहना है इस साइड यह फंदे हमारे घरतन के लाश्ट तक चलेंगे तो यह आब हम गिरिन के बनेंगे तो एक में हमारी जिसे दो से दि सैड में तो दो लिन ये बनाते हैं उसके बाद हमारी red color लगेगा दो lane हमारी red color के आएंगे और उसके बाद फिर दो green के आएंगे ये सिद्धी side में तो ये यहां तक हम पूरा करते हैं ये 6 row हो गई हमारी तो जैसे single में ये सिद्धी side में 6 है और जैसे सिद्धी उल्टी side दोन मिलाएंगे तो ये हमारी 12 row भुलाकते हैं जैसे 4 गिरीन की और 2 red की बीच में तो यहां तक आते हैं यहां हमारी 2 green की है यहां 2 red की है और यहां 2 फिर green की है जैसे हमने पहले वाले में देखी 2 green 2 red और 2 green अब हमारी जैसे 3 रीस पर 3 फंदा जोटेंगे और 3 इस सड और पीछ में एक में हम divided एक बनाएंगे और आगे हम तेन रेड का से बढ़ाएंगे तो कैसे करेंगी देखी यहां से हमने एक एक फंदा हमारा हर बार छोटता जा रहा है जैसे यहां तक आमारे फंदे पूरे जैसे दस लिये थे यहां तक एक एक बढ़ रहा था एक एक छोट रहा था अब यहां गर्दन पर आने के बाद हमने यहां बढ़ाना छोट दिया और पिछ्छी की सड़ हम सबको गटाते हैं एक एक को तो ये पूरे भंद्य अमारे उपर तक गट जाएंगे तो अब ये देखी इसको हम गिरेन को तेन गिरेन बुन लेंगे एक और ये इसे दो और ये तेन गिरिन कब होंगे लिया हमारा säga black कब होंगे तो ये हमारा आख वने की तो इसको हम black कब होंगे अब फ़िर हम तेन गिरिन कब होंगे अब आग्गे हम तेन गिरिन ये छोड़ देंगे और ये रेड का हमारा भून लेंगे तेन फंदे ये रेड का हमारा ऐसे लेखे और तेन फंदे भून लेंगे तो आपी साथ से में फिर बूनेंगे आगे हम यलो का बूनेंगे यहां से हम यलो का लेंगे और ये फंदे हम यलो का बून लेंगे देखे आख मला भंद हमारा एक बार भून के लेगे एक बार वापिस से दिशार में भून के ले आए आप हम इसको गिरिन का करेंगे और आपके का गिरिन का गिरिन से बूनेंगे रेड का हमें तेन फंदे तेन भून के ले गए और तेन वापिस भून के ले आए अब हम इसमें दो भंदा बूनेंगे रेड का अब फिर हम एक बूनेंगे दूबारे डूसरी बार आएंगे तब एक बूने पहली से बूनेंगे फिर दो मूनेंगे आप हम यलो कर लेंगे फैसको अलगर इक यह बख्ये आइसमें उनके बर बाJan के लाएंगे देखिए आप क्या बनने के बाद हमने यह तीन फंदे मूं के बढ़ाए थे रेड़ कलर के फिर हम यह दो बुने फिर एक लास्ट में एक बुना अब यह हमारी तीन रो हमारी उपर गिरिन की साथ-साथ फंदों की बुन गईए अब हम लास्ट में एक इस फिर हमारी 5 फंदे बचेंगे उसके बाद फिर अगली में हम एक ही सेड और एक ही सेड तो हमारे लास्ट में 3 फंदे बचेंगे उनको फिर लास्ट में हम तीननों को यलो कलर करतेंगे अब हमें एक ही गट आते हैं देखिए यह हमने यलो का बुन लिया यह गिरीन वाला यलो को कर लिया और लास्ट में यह हमें 5 फंदे बुनेंगे गिरीन के लास्ट में यह पंदा यलो का इस सेड करतें यह हम यलो का करतें पैड बाक्के हम यलो के बुल लिए निचर सेड माएंगे जब हम ये पाचों को गिरीन का बुनेंगे उटी सेड माएंगे फिर एक बंदा इस सेड ही यलो का करेंगे जैसे अब ही किया है और यह एक इस सेड लास्ट में हमारत तेन फंदे बचते हैं तो वह तक हम करतें लास्ट में दुन के बाद हमने एक एक इस साइड गटाएं फिर पॉच भंदे बचे फिर एक एक फिर गटाएं फिर तेन बच के अब हम उल्टी साइड में सभी को यलो कलर करते हुआ हमारा पैरट यह तैयार हो गया और यहां तक हम बुल के आएंगे और वह आपिस जाएंगे तो सब को यहां से यहां तक हम पूर पैरट शुरू करेंगे वह अपिस आपते समय तो अभी हम यह इसको यलो से बुलते हैं सबी को उल्टी साइड में और यह भूती जल्दी बनता है और ऐसे हम पूरा वारे आठ पैरट बनेंगे तो ऐसा हमारा डोर में तो बनेगा पैरट वाला तो आज का वीडियो आपको बसनाय तो लाइक जीर कमेंट जरूर करें थेंक्यू